दोस्तों नमस्कार, colonel Ajay CEO Ajayastromoneyguru, first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 28 फरवरी सन 2023 मंगलवार। दोस्तों आपको याद होगा कपास खली, कपास और कॉटन सीड ऑयल के ऊपर हम लगातार आपको अपडेट देते हैं जो कि सत्य साबित होते हैं। साल 2021 सितंबर महीने के अंदर हमने आपको अग्रिम अनुमान दिया था कि शानदार तेज़ी दर्ज होगी कपास और कपास खली में, वैसा ही बाज़ारों में देखने को मिला। और हमने साथ साथ आपको मई महीने के अंदर 2022 के अंदर आपको गिरावट की बात कही थी, अक्षर सत्य साबित हुए। दोस्तों यदि हम खली का पिछले तीन सालों का इतिहास देख लें तो साल 2020 की दिवाली पर प्रीमियम कच्ची खली महाराष्ट्र में व्यापार लगभग 2300 के आसपास चल रहा था। उसके बाद में शानदार तेज़ी बनी और अप्रैल 2021 में कोरोना की दूसरी लहर आने के कारण अच्छी खासी डिमांड भी चली। तब तक भाव मार्केट के तकरीबन रेंज बाउंड में चल रहे थे। 2021 दिवाली पर 2300 वाली जो खली है वो 2900 रुपये हुई। याद कीजिए सितंबर सन 2021 को हमारा अग्रिम अनुमान विश्लेषण की बाजारों में कपास और कपास खली के भाव शानदार तेजी होंगे और ऐसी ज़बरदस्त तेज़ी बाजारों में पिछले कई सालों से देखने को नहीं मिली थी। और यदि हम देखें कि ये जो 6 जनवरी के आसपास जो उनतालीस सौ रुपये के भाव थे, लगभग 4000 के आसपास के भाव थे कपास खली के, और 2022 के अंदर ये एक शानदार भाव थे। और दोस्तों उसके बाद अप्रैल, अप्रैल के अंदर भी रहे, मई जून के बाद जो बुरी तरह से पिटाई होनी चालू हुई, जिसका पूर्व आकलन एवं विश्लेषण हमने आपको दिया था, वो भी सत्य साबित हुआ। तो दोस्तों 2023 के अंदर भी आप जो अभी 2023 चल रहा है, आपको हमने सबसे पहले कपास खली के अंदर गिरावट की बात कही थी और और कपास खली ने इतनी बुरी तरह से पिटाई खाई पिछले लगभग एक से डेढ़ महीने में कि सभी पशुपालक या फिर व्यापारी एकदम से चकित रह गए। दोस्तों ये तेजी मंदी क्या डिमांड एंड सप्लाई के गेम पे चलती है या फिर कुछ और बात है? याद रखिए, चाहे कॉटन सीड हो, चाहे कॉटन हो या कपास हो, कपास की आवक की हमने आपको विश्लेषण दिया था कि फरवरी महीने में कपास की आवक बहुत शानदार होगी और कपास की आवक बहुत शानदार बन भी रही है और इसका असर सभी बाज़ारों में देखने को मिल सकता है। आज 25 फरवरी सन 2023 हमारा ये शो आप तक पहुंच रहा है। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करना अवश्य अवश्य कर लें यदि आपको पसंद आता है। साथ साथ बेल आइकन यानी घंटी के निशान को भी आप प्रेस कीजिए ताकि नोटिफिकेशन के जरिए हम आपको अपनी बात सबसे पहले पहुंचा सकें। दोस्तों याद रखिएगा, मार्च का महीना बहुत महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। बड़ा ज़बरदस्त मास मा, मार्च का महीना होगा। मार्च के महीने में अक्सर लोगों के आकलन विश्लेषण विपरीत हो जाते हैं। क्या ये तेज़ी के होंगे या मंदी के? गौरतलब है कि इसी तरह से तिलहन के अंदर सोयाबीन, palm oil और सरसों ये अभी बुरी तरह से परेशानियों में है। सरसों के भाव बुरी तरह से पिट चुके हैं और यदि एक साल भर का हम देखें सरसों का तो लगभग 40 प्रतिशत से अधिक के भाव गिरे हैं और लगभग 15 प्रतिशत के भाव सरसों के अंदर एक महीने में गिर गए हैं और इसका असर सरसों खल पर भी पड़ रहा है और सरसों खल के का प्रभाव कपासे खली पर भी पड़ रहा है और बाकी डीओसीज के ऊपर भी है। तो महत्वपूर्ण यही रहेगा दोस्तों कि मार्च का महीना बहुत महत्वपूर्ण होगा। दोस्तों, क्या ये एक स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक की तरफ इशारा कर रहा है? क्या ये वापस बाज़ारों में इसकी इसकी रंगत आएगी? क्या व्यापारी या मिलर्स या oil cotton seed oil mill के जो व्यापारी हैं उनके चेहरों पे दोबारा रंगत आएगी या फिर बड़ी गिरावट होगी? इसकी विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क करें। दोस्तों, समय निकलने के बाद समय वापस नहीं आता। हमारा काम है आपको हर विश्लेषण, हर जानकारी आप तक अपनी पहुंचाई जाए। विश्लेषण आप स्वयं करें। यदि आप विश्लेषण बिल्कुल स्वागत करें कि जो भी डेटा हम आपको उपलब्ध कराते हैं वो आपके विश्लेषण में मददगार साबित होते हैं। यदि आप हमसे विश्लेषण कराना चाहते हैं, हमारी रिसर्च रिपोर्ट चाहते हैं, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, अपने हमने अपनी वीकली न्यूज़लेटर में लगभग दो सप्ताह पहले कपास खली में तेज़ गिरावट की बात कही थी और ऐसी गिरावट आपके सामने नज़र आई है जो लोग सोच भी नहीं सकते थे। तो दोस्तों, आप बड़े व्यापारी हैं, स्टॉकिस्ट हैं, मिलर्स हैं, तो विशेष रिपोर्ट आगे एक महीने दो महीने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप छोटे व्यापारी हैं, छोटे मिलर्स हैं या फिर आम उपभोक्ता है, तो हमारा मामूली शुल्क के ऊपर हमारा वीकली यानी साप्ताहिक न्यूज़लेटर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसके लिए नंबर स्क्रीन पे दिए गए हैं, उस नंबर पर आप हमें साप्ताहिक न्यूज़लेटर लिख के आप व्हाट्सअप करें, हम आवश्यक प्रक्रिया पूरी करेंगे। दोस्तों, आपका अपना चैनल है, आपके लिए द्वारा चलाया जाता है। आप कमेंट बॉक्स में आपके इलाके के कपास खली के भाव आप अवश्य कमेंट बॉक्स में लिखें, क्योंकि पूरा देश आपके इलाके के भाव जानना चाहता है, पहचानना चाहता है, ग्राउंड लेवल पे जानना चाहता है। All the very best, good luck, happy trading.